नमस्कार, रेडी हो जाएं डिक्टेशन के लिए पान सेकेंड में स्टार्ट तकनीक ने जहां आम जन जीवन को सुविधा जनक बनाया है वहीं इसका दुर्पयोग करने वालों ने इसे एक हतियार के तौर पर इस्तिमाल करना सुरू कर दिया है जैसे जैसे लोगों की निर्भरता और व्यस्तता इंटरनेट पर बढ़ने लगी अवैद रूप से आर्थिक गत्विधिया चलाने वाले गिरोहों ने उसी रास्ते लोगों को फसाना सुरू कर दिया मसलन सटेवाजी का धंधा चलाने के लिए कई एप चलाए और उसके जर्ये बिना महनत के अकूत कमाई के सपने परोसे जाने लगे इस तरह के जाल में फसने वाले ज्यादतर लोगों को नुकसान ही हुआ लेकिन ऐसे एप संचालित करने वालों ने करोणों अर्वों रुपे की कमाई से अपना व्यापक कारूबार खड़ा कर लिया गौर तलब है कि सुक्रवार को प्रवर्तन निदेशाले यानी ईडी ने महादेव ऑनलाइन सट्टे बाजी एप को लेकर एक बड़ी कारवाई की और इस मामले में देश भर में 49 ठिकानों पर छापे मारी कर चार सव सत्रह करोण रुपे की संपत्ति जब्द की 36 गड़ के रहने वाले दो लोग महादेव सट्टे बाजी एप के संचालक हैं और मौजूदा समय में ईडी के निशाने पर हैं सट्टे बाजी के जरिये संयुक्त अरब अमीरात में बनाए गए सामराज्य का अंदाजा इस से लगाया जा सकता है कि इसी साल फरवरी में इस एप के एक संचालक ने जब वहाँ शादी की तो उसे समारोह में करीब दो सव करोन रुपए नगत खर्च किये गए उसमें मुंबई फिल्म जगत से कई गायकों और अभिनेताओं को प्रदर्शन करने के लिए बुलाया गया था और सब को हवाला के जरिये बड़ी रकम का भुकतान किया गया इडी की जाँच में इस बात का भी खुलाशा हुआ की महादेव बुक एप और सट्टेबाजी का मामला च्छत्तिस गड़ के कुछ राजनेताओं और पुलिस अधिकारियों से भी जुड़ा है इस एप का सालाना कारोबार लगभग बीस हजार करोण रुपए का था है इस धन्दे के संचालकों ने यह कारोबार कोई एक दिन में नहीं खड़ा कर लिया पैसे के लेंदेन और खास कर डिजिटल तरीके से आनलाइन और गैर कानूनी आर्थिक गतिविधियों पर नजर रखने का दावा करने वाले संबंधित महकमों के कामकाज करने का तरीका आखिर क्या है कि कोई भरस्टाचार इस इसतर तक पहुँचने के बाद पकड़ में आता है आए दिन सटे बाजी के खिलाफ अभियान छेडने और इसके जरिये किसी तरह का अवैद कारोबार करने वालों पर सिकन्जा कशने के दावे के बरक्स हकीकत यह है कि आज बड़े पैमाने पर लोग अलग अलग तरीके से सटे बाजी के जाल में फसकर अपनी मेहनत की कमाई लुटा रहे हैं दरसल पिछले कुछ वर्सों के दौरान किसी भी तरीके से पैसे कमाने की जैसी भूख पैदा हुई है उसमें बहुत सारे लोगों को इसमें कोई हिचक नहीं होती की पैसा किस रास्ते से हासिल किया गया कई लोग जुआ और सटे बाजी का सहारा लेकर रातो रात अमीर बनने की ख्वाइश पालते हैं और इसके संजाल में फस भी जाते हैं ऐसे ही लोगों की धनी बनने की भूख को भुना कर सटे बाजी का तंत्र संचालित करने वाले माफिया अपना कारोबार खड़ा करते और दूसरों की मेहनत की कमाई को अलग अलग तरीके से लोट कर अपना आर्थिक सामराज कायम करते हैं सरकार को जहां इस तरह के धन्दे पर पूरी तरह रोक लगानी चाहिए वहां आनलाइन सटे बाजी पर GST लगाने की बात कर परोच रूप से उसके लिए जगह मुहया कराने की कोशिश हो रही है जबकि सटे बाजी के जरिये गैर कानूनी रूप से करोणों अर्वों रुपै की कमाई करने वाले और प्रकारांतर से जुआ खेल कर अमीर बनने की प्रवित्ति पर लगाम लगाने की ततकाल जरूरत है